अरे स्वाती स्वाती अरे जल्ली चाहे लिया हो फिर मुझे लेट हो रहा है माली सब कल भी चिल दा रहे थे मेरे उपपर तुमने पीली वो दूद कम था तो इसलिए मैंने आपके लिए बनाई आप देलो अरे क्या हो गया तुम इसमेसे लेलती चाहे तुम पी लेती थोड़ी सी तो क्या हो जाता नहीं नहीं रोज रोज चाहे पीना ठीक भी नहीं है और कभी कबार नहीं प्योंगी तो क्या हो जाएगा आज तुम भी लो मेरा मन भी नहीं आज चाहे पीनेगा अरे वो मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ाता भी तुम्हारे तो ऐसे लग रहा है कि बुखार हो रहा है अरे नहीं वो बुखार नहीं हो रहा वो पता नहीं बस कल से न सरी जरम सा हो रहा है आप जाके दवाई लिया हूँ मुझे पता है आपको बुखार हो रहा है चाओ आज रहने तो काम पे मर चाओ स्वाती तुरे तो पता मेरे पास पैसे नहीं है आज मुझे ना जरूर जाना पड़ेगा काम पे मालिक साब से पैसे लेका हूँ हैं आप सही कह तो मालिक पैसे जल्दी क्यों नहीं देते हैं अरे वो यह बोलते हैं चार पात दिन काम करने कर इखटे पैसे ले लेकर छलो बहुत वाट की है पर अमीजी आपको तो कुछ ज्यादा ही बुखार आ रहा है आप कैसे काम करोंगे मैं तो कहते हूं कि आप काम पे रहने होना अर मेरे नहीं मैं कर लूँगा तो मेरे बिल्कुल भी चिंदा मत करो मेरे जादा थे थोड़ी बुखार हो रहा है थोड़ा सही बुखार हो रहा होगा सही हो जाएगा अरे तुम रुको वह बुखार की गोली रखे है ना जो तुम मेरे लिए लेक आये ते वह तुम्हें दे बुखार है इसलिए गोली से भी कोई फरक नहीं पड़ा आपको ना मालिक पैसे दे तो जरूर दवाई लेके आना ठीक है ठीक है आज मैं पैसे देंगे ना मालिक तो मैं जरूर दवाई लिया हुआ तुम बिल्कुल भी टैंस मतलो अच्छा तो मैं चलता हूं वो मालिस साप लड़का ना वो बेफाल तो गुस्सा करता मेरे उपर उल्टी सीदी बोलता ठीक है मैं सामको जल्दी आजाओं अगर पैसे देदी तो चलो मैं चल लाओं अब कुछ रख़ा हो ना घर मैं तुम कुछ खा लेना भूकी मत रहना ठीक है मैं खालूंगी आप भी खालेना पर वह जबनी गया चल ला है अब यह राम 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 आगे तुम और आगा जबीतो तेरे सामने खड़ा हूं कोच ना भाईया डोला साफ कर रहा है और अम इतना आया ना भाईया अभी अम इतना आया यार यूदु बहुत लेट आए कर आने दे आज इस है मैं देख उना कि चल्दू काम कर अपना कर रहा हूं वहीं जी कि अच्छा कि अच्छा लगता है आज मालिक का लड़का आया है मालिक साब नहीं आया आज चलो कोई बात नहीं चलता हूं लेट हो गया के अचे में भी नमस्ते बनहीं अच्छा लग्साइब मालिक साब फया वह घरमत कुछ पाम था से लेट हो गया अरश ल्व्या जल्दी आजाए कर भी हैंने हो पार में तो काम हैं चल्दी तो अब कल दुधा हो क्वित्दी钱 這個 जै एब आपने काम कर ले यह ति और ह husbands अपना का कर लो मैं और लेवरж को देखिया हूं ठीक है ठीक है जिर तही फGame तर दोस्य वाले अधे बाते स्काम कर ले मैं से कर लेता हूं रहते कर लोत जाए है है कि अ कि अधय के म Bishop को आभान क्या हो रहा मुझे मेरी ज्यादत भून खराप tidak कि अध्या रखा रहा है कि आप एक कियो हुआ रहा रहा है कि क्या करूं कि ए कि कि अ अरे यार चबननी इस आवित वाई यार मेरे तो मेरे तो इस लग़ारा में तर्मी खराप से लग़े चकर सा रहा है यार मैं ठोड़े आराम कर लू थोड़ा सा काम कर ले दू कोई बात ना भाई तुम बैड़े जो मैं करद युका अलिग मालिक साहिंगे तो उनसे पैसे लोगा जब दवाई लेक आऊँगा अभूदी अरे यार अमित भाई अगर तुम्हारी आज इतनी देविट खराब थी तो तुम्हाने न अच्छिया अरे यार मैसले आगया मालिक साफ से पैसे ले लेता यार मालिक साफ से पैसे तो मुझे भी लेने है अरे तू कैसे बैठा भई अरे भहिया वो न मेरे को बहुते चक्कर आ रहे थे तो इसलिए दस मिट के लिए बैठ किया था चक्कर आ रहे तो आता ही मतना आज अरे भहिया मेरे को दवाई लेका आनी थी और मालिक साब का बेट कर रहा था ये कवाएंगे मैं उसे पैसे लेका जाता घर अरे तो भहिया एक बात बता जब तेरी तवेत खराबी तो क्यों आया फिर हाँ मैं समझगा अब ऐसा न मानेगा तू एक काम कर तेरे बसकी काम वाम करना तो है नहीं हैं और जब ही तू लेटाएक रहे जोगी तुझा काम करना ना पढ़ है एक काम कर अब तुजी से निकल तेरे लिए ना आहाँ कोई काम हब अरे भाईया जी आप क्या कह रहे हो, मैं कहां जाऊंगा, मैं कहां काम माँगूँआ, मेरे तो तुम्हारे अलावा करें काम है भी नहीं अरह ओई, तु दिमाग खराव तो खराव मेतना, एक काम कर निकल यहां से, प्यार से समझ ना आ रही तुझा भईया, फिलीस मुझे मुझे अपने पाथ संहत निकालो. मैं मालिक साहब आ जाएंगे, माँ न से बात कर लूगा. मालिक साहब आ जाएंगे? एक काम कर तो यहां से निकल आओ. चल. भाईया मेरे पात दिन के पैसे हैं मुझे वो तुदे दो मैं उनकी दवाई लियाँगा तेरे जो भी पैसे हैं न सब पापा से बात करी हो तो फिलाल तो निकले हाँ से चल जा मुझे पता यह बहुत हरामी है पता ना मेरे बापने भी कौन-कौन काम करने के लिए रख लिया कामवाम तो करता ना है हां आकर बैठ जा पैसे और हराम के ले जायो अरे भाया जी वैसे अपने ठीक ना करामित के साथ उसा काम से लिकालक है विचारी की सच मतवित खरावती वो पैसे विए से पता अपनी दवाई में लेका आया हाँ तु जादा मतना बोले तुझा काम करना हो तो कर नहीं तो तुझे भी निकालू काम से फिर ना ना भाया जी मैं ना किया रहा कुछ भी मैं तब अपना काम कर रहा हूं काम कर चुप चुप और आज ये पूरा साप मिलना चीए मुझा है ठीक है भी या जी अब अब मैं क्या करूं मालिक साप की लड़के ने एक तो मुझे काम से निकाल दिया और मुझे पैसे भी नहीं दिये अगर मालिक साब आ जाते तो वो मुझे पैसे देते और में तो बहुते तवित खराब में में क्या करूं क्या हुआ तुम रासल लाए और आप अपनी दवाई ले हाई तुम्हें तो बहुत तेज के भुखा रहे मालिक ने पैसे नहीं दे क्या अरे वह ऐसा हुआ मैं काम कर रहा था वो मालिक का लड़का ना मैं थोड़े बैठ गया उसने मुझे काम से भगा दिया रूल्टी सी की सुनाई और ना मेरे को पैसे दिये बोल दिया उसने मेरे बाप से मांगी और पैसे मुझे से मत मांगी तुम्हें इतनी तेज के बुखार है और मालिक के लड़के ने तुम्हें पैसे नहीं दिया कैसा मालिक का लड़का है जो उसे बिलकुल भी रहम नहीं है मालिक के ल ने उनका बेटा इतना भेहरम क्यों है जो उसे किसी की परिशानिया नहीं दिखाई दी बलकि यहां तक को तुम्हारी तवित भी उसे दिखाई नहीं दी आरे तु टैंसर मतले मैं ठीक हो जाओंगो अपना आप भगवान सब ठीक करें ऐसे कैसे ठीक हो जाएगी तवित आप यहां है नहीं सवाती तुम में जाना महां पें तुम इसे क्यों बोल रहे हो आपको पता हैं आपकी तबिस क्हली जादा खराब होघ और मैं तो अभी जाओंगी आपको अच्छे से बताए हैं आपके सिवा मेरा कोई नहीं है, अगर आपको कुछ हो जाएगा तो मेरा क्या होगा, मैं तो अभी जाओंगे उसके पास, अभी लेके आउंगे उससे, मैं तुस्ते मना कर रहा हूँ न स्वाती, तू नहीं जाएगी तू नहीं जाएगी, आप चुपो जाओ, ओ आप कुछ अभी मत बोलो, आप चुपचा भी आराम करो, मैं भी आती हूँ, वह ही लेगा ना खेट भी, हाँ, मिलेगा तो ही लेगा, मैं जाती हूँ, आप आराम करो, स्वाती मत जाना, ए भावान, इसा मालिक कलोंड़ा कुछ क्या ना दे, मैं तो बहुत तबित खरावल, थोड़ आराम कर देता हूँ, अबह, ये कौन हो रहा है, ये लेडिस को हो रहा है, आप सोमिंदा जी के बेटे हो क्या, हाँ, तू कौन है, मैं कौन हूँ, मैं, अमित की भीबियो, आप ही ना उनको काम से लिकाला, हाँ, मैंने निकाला काम पे से, पर क्यों, एक बात बता, वो यहां का खाली बैठ जा, काम बाम कुछ करता ना, पैस को की और कहता रहे, और आज तो यह और कहरा, मेरी तबित खराब है, उनकी सच में तबित खराब है, वो तो यहां पे इतनी महनत करते हैं, ताकि तुम बुराई ना कर सको, और आप कहरो कि वो आराम करते हैं, भैया, हमें पैसे दे दो, उनकी बहुत ज़्यादे तबित खराब है, मुझे उनकी दवाई ले के आनी है, अरो यह, पैसे वैसो की बात करियो पापा से, और वैसे भी काम करा हम इतने, तुने ना करा, एक काम कर अब तुह हैं सजा, मैं लेडिसों से ना फालतो के बात ना करता, भैया, मैं आपके आगे हाँ जोडती हूँ, आप मुझे पैसे दे दीजिए, मुझे उनकी दवाई ले के आनी है, अगर उनकी तब यह ठीक नहीं हुई, तो बहुत बुरा हो जाएगा भैया जी, आप दे दो, तुझे एक बार की समझना आरी, मैं क्या कह रहा हूँ, यह यह फालतो के ड्रामे मत लग रहा है, यह बेश्ती कराने आई यह तो हमारी, एक काम कर यहां से निकल, मेर बना पैसे वैसे, बापस बात करी हो सारी, जा, भैय जी, आप कितने बहरें होना, आपको हमारी मजबूरी क्यों समझ में नहीं आरी, आपको मैं कितनी बार कह रही हूँ, उनकी दभीत खराब है, आप मुझे जादा नहीं तो कुछ पैसे दे दो, जिससे उनकी दवाई लिया हूँ, अरो हे, तुझे समझना आरी, मैं इती दे से क्या कर रहू, एक काम कर निकल अब चाह से, चल, आज़े अधी हाद धमाग खराब करने हैं, आप, और,ू हुआ, जुआ, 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 मुआ, मालिक का लोंड़ा कितना बत्तमीज है अमित की बाइफ के साथ भी बत्तमीजी कर रहा है इसके समझ में आ रही इसे मालिकी बताएंगे किसी दिन देख लंगई से वो ठीक कह रहे थे कि मालिक का लड़का इतना बत्तमीज है वही बत्तमीजी उसने मेरे साथ की उसे बिलकुल भी रहम नहीं आया उसे मैंने इतना बताया कि उनकी इतनी तवित खराब है पर उसने एक नहीं सुनी अब मैं उनकी दवाई कैसे दिलवाऊंगी घर का रासन कैसे लेके आऊंगी जिससे उन्हें कुछ बना के दे सकूँ भगवान मैं तो बहुत तो भी खराब हो रही है और सुआती भी नहीं अब तक वो उसके साथ बत्तमीजे ना कर दे आगे सुआती क्या हुआ क्या हुआ आप ठीक कह रहे थे सच में आपका मालिक का लड़का भूद बत्तमीजे और इकना उल्टे सीधा बोला उसे आपकी तो आपकी उसने एक औरत की भी इज़ित करनी नी आती मैं तुमसे कह रहा था था ना क्यों बहुत बत्तमीजे पर इतनी भी बत्तमीजी हद होती है उसने तो हद ही पार कर दी अब तुम कुछ मत करना कल मैं खुच जाओंगो मालिक साइद आ जाएंगे कल मैं उनसे पैसे भी आओंगो वो बाट ठीक है क्या तुम्हें मालिक का घर नहीं पता आप एक काम करो चलो हम दोनों चलते हैं पर मालिक के घर चलते हैं जब तक हमें पैसे नहीं मिलेंगे तो आपकी दवाई कैसे आएगी और आपकी हालत भी गड़ती जा रही है अरे मुझे मालिक के घर पता होता तो तुम्हें मालिक के घर ही नहीं चल जाता मुझे उनका घर नहीं पता आपकी तवित खराब है आपकी दवाई कैसे लेके आऊं खर में कंड का दाना नहीं है क्या बनाऊं क्या खिलाऊं तुम्हें अरे स्वाती मैं तमसे कह रहा हूं ने तुम परिशान मतो अरे मुझे एक बार तुम बद जान दो सायद मालिक साप कल मिल जाएंगे ना तुम उनसे पैसे लिया हूँगा फिर तुम घर का सारा रासल लिया ना और मैं अपनी दवाई बीडिया हूँगा तुम बिल्कुल ही परिशान मतो भगवान सब ठीक करेगा आप ठीक कह रहे हूं चलो मैं घर में देखती हूं कुछ पड़ा हो तो थोड़ा आपके लिए बना देती हूं ठीक आप लड़ जाओ और प्रब्र तूध से होरा काम आरे बाऊ-जी नमसते नमसते आज अम्मितना आया तो न्यों में उझ बहगा दिया निसान अरे बाऊ-जी उसकी तो खिरवत खरावती वह वीचार बैठ गया था तो निसान्त भी एनों से भगा दिया इसी बात पर ही और उसकी भाई ब्याइटी पैसे मांगने की दवाई लिया आएगी उसकी तो उन्होंने उससे भगा दिया उसके साथ ही बहुत बत्तमीजी करी अच्छा जी अब है कहा निसान्त बाओ जी वो बैठे देखो तू वैल प है इसने बहुत गलत कर आमित भाई के साथ है नकता पिताजी आगे है और ही को आ रहा है मेरे पास कुई कहीं चावन ने ना बात ना बता दियो प्यामित को भगा दिया अगर निसान ये मैं क्या सुन रहा हूं है अमित के साथ तैने बत्तमीजी करी और उसकी घरवाले के साथ भी पुरमेशी करी पापा जी मैंने अमीद के साथ कोई बत्तमीजी न करी एक बात बत्ता हूँ वो है काम करने आ रहा है या ठाली बैठने आ रहा और आज सुबह लेट भी आया है और बहुत देर से बैठा भी आ मैंने उसा घर बेट दिया तो मैंने कौन सी कलती कर दी अरे नलायक वो बैठ गया तो क्या होगा उसकी तवीद खराब थी है उसकी बहुत बड़ी मजबूरी होगी जब वो पैसे मांगने आई थी ऐसी नहीं आता कोई अमीत इतना बढ़िया लड़का है हम जान देना उसे हो सकता है वो उसकी दवाई के लिए पैसे बांगना आई हो है अर तुन ने उसके साथ इतनी बड़ी बत्तमिज करी अब मेरे साथ चल अरह पापाजी उसकी कंटवित खराबना है वो तो नाटक कर रहा है ताकि उसा का करना पड़े है अरहा हराम गोड़ना तब नाटक भो नी कर रहा है नाटक अब तू कर रहा है अ है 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 वो इन अंदर चल अंपिद विटा अरे मानक साब अब नासथ वाले साब नमस्ते आ बैठो मालिक साब बैठे बैठे मुझसा कूछ को गलती हो गी हो गई अरे बेटा, गल्ती तेरे से नहीं हुई, गल्ती ते नालाइक से हुई है, देख, कितनी तभीयत खराब है इसकी, है, और तुने इसे वहाँ से भगा दिया, और इसकी वाइप को भी, और नालाइक कुछ सरम कर, गरीबों पर इस तरह सा अथा चान करेगा, तो साले कहीं भी अरे पापाजी मैंने बतायो था था तुम्हें, चुप, क्या खात बता ही तरने मुझे, अरे नालाइक, अगर ये 10 मिनट बैठ ही गया, तो क्या चुरम कर गया इसने, इसकी कितनी तभीयत खराब दी, और तुने इसे बढ़ा दिया, इसकी जब में पैसे तिक नहीं थे, अरे ये तो सोच लेकता, इसकी जब में पैसे है नहीं है, है, चार-पांच दिन होगे इसे काम करते हुए, मैंने इसे पैसे तेखनी दिये, तुने ऐसी बगा दिया बस, अरे वो तो सुकर है, मुझे चवर्णी ने बता दिया, वरने में इसका हल पूछने मिया था, अब मुझे काम कर, माफी मांग इस से, अरा पापा जी, अब में एक मजदूर सा माफी मांग होगा, मजदूर बता रहा है, अरे बता है कितना अच्छा लड़का है, कितने दिन से हमारे पास काम कर रहा है, और अब भी ये कह रहा है, एक मजदूर सा माफी मांग होगा, अरे हरा यह मजदूर नहीं यह हमारा सबसे वफदार आद्म है और तुने इसके साथ ही इतनी जयद्री की बाफिमाइग अधिन नहीं चोटे मालिक मुस्तमाफि मांगके मुझे सरमिन्द मत करो अरे नालाक अभी कितनी इंसानियत के साथ तेरे सामने खड़ा हुआ है आगे से कोई गलती नहीं तुछ से बेटामित आगे से यह कोई गलती नहीं करेगा ठीक है और आगे से कुछ ऐसा होता भी है तो अखिए और पांच जाय रुपर अपनी दवाई और रास्वन भाहले घर में ठीक है और जैसे ठीक हो जाए तुर्म पर जाना है ठीक है मालिक साब मैं कल से आ जाओं नहीं कल से नहीं बिटा जब तु पूरी तरह ठीक हो जाए तब आना काम पर ठीक है स्वाथिए अब हम चलते हैं चलो यह नमस्ती बटा करें लो स्वाती स्वाती एंट इसाल का था ना मालिक साभ इत्ध किते अच्छे हैं इनका बेटा इनाला या बस अब सही कह रहे हो कि मालिक बहुत अच्छे है डो तो इतनी are 6 कि वराइन जितनी भी करोनों वो भी कम है सुकर उस जवनी का भी है जिसमें मालिक को बता दी अगर आज वो उने नहीं बताता तो साहिध मालिक को ना पता होता स्वाती जो होता आना अच्छे के लिए होता है मैं तुछ से कहाता है ना भगवान जो करेंगे ठीक करेंगे हाँ जी आपने सही कहाता चलो अब आप अपनी दवाई लियाना और कुछ घर का रासन लियाएंगे चलो तो करेंगे लियाएंगे करेंगे